गुड मॉर्निंग शुडेंट्स तो आगे बढ़ते हैं हम जो टॉपिक देख रहे थे अब तो हमारा सेंटरल फोर्स इसके अंतरकत हमने जो प्रिविएस लेक्षर थे उसमें हमने सेंटरल फोर्स की डेफिनेशन उसकी जनरल प्रोपर्टी और एक इंपोर्टेंट डेरिव प्रिविए अंडर दा सेंटरल फोर्स तो उसके लिए जो डिफरेंचल इक्वेशन हमारे पास आई थी वो क्या थी एक वार में इसको लिग देता हूं डी तो यू अपॉन डी थीटा स्क्वाइर प्लस यू इसीगल टू माइनस एम अपॉन जे स्क्वाइर यू यह वेरी इंपॉर्टन डिफरेंचल इक्वेशन थी जो हमने बिल्कुल डेराइव की थी और आपको यह याद रखनी है हमेशा यहां पर आपके जो यू था वो क्या था यू था था अब इस डिफरेंचल एक्वेशन का मतलब क्या है इसमें देखिए अगर आपको केंद् आपको बल चेत्र फोर्स फिल्ड दियावा हो तो आप उसकन की इस्तति आपको आप क्या गयाद कर सकते हो तो इसमेशन से पता क्या चल रहाएं कि दूदर के चीज़े हो सकती है बल चेटर दियावा हो तो सदस्र आपको तो आर पता करना पड़ सकता है और अगर आर दिया वह हो तो आपको बल छेत्र पता करना पड़ सकता है कि वह बल छेत्र किस प्रकार का होगा और याद रखिए जब आप बल छेत्र ग्याद करोगे तो वह केवल और केवल किस पर डिपेंड करेगा केवल और केवल डिपेंड तो इस तरह से आपको चीजे याद रखनी है और जब आप यहाँ पर दिया और आर गयाद करोगी तो आर गयाद करने का मतलब क्या हो जाएगा कि वो कंड किस प्रकार से गत्री कर रहा है ठीक है ना क्योंकि आर के द्वारे तो हम यह पता लगाते हैं कि कण क्या trace करेगा अर्थारत कर किस प्रकार का क्या किस प्रकार का वो संको परिछेद निर्मित करेगा तो जब नुमेरिकल से आएगे तब आपको आराम से पता चल जाएगा आज हम हम क्या कर रहे हैं हम एक case consider कर रहे हैं कि motion of a particle under central force तो हम पढ़ी रहे थे उसके अंतर रहे थे particular case है वो क्या है कि inverse square low व्यूत्करम वर्ग नियम ये क्या होता है कि जो आपका बल छेत्र है FR ये यदि इस प्रकार का हो 1 upon R square प्रकार का ये क्या है व्यूत्करम वर्ग नियम ही तो है व्यूत्करम यानि 1 upon और वर्ग यानि R square जो आपके कूलम force है गरविटेस्टल force है वो सब क्या एक प्रकार से व्यूत्करम वर्ग नियम है तो अगर आपका केंद्रे बल inverse square low type का हो तो उस इस्तती में कोई कर्ण अगर इस बल चेतर में गती कर रहा है तो उसकी गती के समीकर्ण को आप किस प्रकार से लिखोगे अर्थार्द हमारे पास ये बल चेतर दियावा है और अब हम इस differential equation को solve करेंगे तो हमें क्या मिलेगा मैं मिलेगा R तो हमारा next काम क्या है इस पूरे derivation को solve करना है और R का मान निकालना है मैं एक वार इसको preplace solve कर ही देता हूँ ठीक है न और फिर मैं आपको बता दूँगा कि competitive exam के इसाब से आपको क्या क्या चीजे note करनी है तो थोड़ा उस solution को हम देखते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं तो देखिए व्यूत्क्रमबर्ग नीम के लिए आप क्या लिख सकते हो मैं तोड़ा पता दिता हूँ आपको आप लिख सकते हो ऐसे कि जो FR होता है वो होगा 1 upon R square या इसको आप इस प्रकार से लिख सकते हो minus K upon R square फिर आपने एक फॉर्मूला यह भी पढ़ा था कि जो FR होता है वो होता है minus del V upon del A जहां V क्या था आपका potential energy तो जब इसको आप solve करोगे तो आपके V क्या मिल जाएगा V मिल जाएगा minus K upon R तो इसको आप जब integrate करके solve करोगे minus K upon R मेल जाएगा और अगर मैं U के term में लिखना चाहूं तो यह क्या हो जाएगा minus K U square और यह क्या हो जाएगा minus K U तो यह formula भी आपको formula क्या है बिल्कुली basic चीज है जिसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए ठीक है तो बस अब हम क्या करता है इस differential equation को solve करता है तो चलो यह मैं लिख देता हूँ D2U upon D theta square plus U is equal to FR क्या minus K U square तो minus minus तो plus हो जाएगा M upon J square U square K U square तो यह cancel हो गया तो पीछे क्या बचा D2U upon D theta square plus U is equal to M K upon J square अब देखिए मैं इसको कैसे लिख सकता हूँ D2U upon D theta square U minus आप देखिएगा मैं बता दूँगा यह मैंने कैसे लिखा है plus U minus M K upon J square मैंने क्या किया इस M K upon J square को इधर लाया था U minus M K upon J square हो गया और अगर मैं इस bracket के अंदर M K upon J square लिखता हूँ माल लो तो कोई फरक थोड़ी बड़ेगा क्योंगे M constant K constant J square constant तो अगर आप इसको open भी करोगे तो पद आपके क्या बचाएगा D2 upon D theta square ही बचाएगा क्योंगे इसका differential क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा तो फिर मैंने यह similarity बनाने के लिए कुछ add गिया है तो अब मैं क्या लिख सकता हूँ let यानि माना U minus M K upon J square मैंने कोई capital U माल लिया तो यहां से आपके D2 U upon D theta square क्या हो जाएगा D2 U capital D theta square तो बस अब रखके इसको solve करता है तो आप देखिए यह हो गया आपका D2 U upon D theta square plus U is equal to 0 यह आपकी क्या एक differential equation है जिसको आप पढ़ चुके हो यह क्या एक प्रकार की differential equation है और इसका solution होता है बिल्कुल simple होता है आपको पता होना चाहिए ठीक है ना इसका solution क्या हो जाएगा the solution of equation 1 is यह क्या होगा U A cos theta minus theta जिरो आपको यहाद ही रखना है बैसे differential equation के chapter में आप इसको solve करो गए तो इस प्रकार कान सुराएगा वो E की power में भी आता है sign में भी आ सकता है रकॉस में भी आ सकता है तो आप इस प्रकार से इसको लिख सकते हो तो अब आपके पास क्या गिया U आ गया अब मुझे तो equation क्या चाहिए जो मेरी equation थी आपकी इस से मैं क्या निकाल सकता हूँ इस से मैं निकाल सकता हूँ D2 upon d2 square निकाल सकते हो या D2 upon d2 square भी आप निकाल सकते हो एक तो चीज आपको यह पता रखनी है अब आगे हम देखते हैं क्या करेंगे इसमें तो देखिए U आपके यह आ गया एक आपके यह महन रखा था तो यहां से small u क्या आ जाएगा यहां से small u आ जाएगा U की जाएगा हो जाएगा A cos theta minus theta 0 plus M के अपन J square equation number 3 हो जाएगी तो यह आपके क्या आ गया U आ गया तो यहां तक कोई दिक्कत नहीं हमने simple साएग काम किया जो differential equation आप जानते उसको लिख दिया फिर आपको inverse square low पता है तो उसका मान रख दिया और इसको एक तरीके से solve किया और मैं यहां तक महुँझ गया ठीक है अब आगे हम क्या करेंगे आपको पता है कि किसी कण की जो कुल उर्जा होती है किसी कण की कुल उर्जा उसको हम किस प्रकार से लिखते हैं उसको देखिए आप टोतल एनरजी वो होती है आपकी E is equal to कईनेटिक एनरजी प्लस पोटेंशिल एनरजी तो कईनेटिक एनरजी का मान क्या होता है हाफ MV और पोटेंशिल एनरजी आपको पता है आपने यहां से निकाल रखी है माइनस के उ तो चलो ठीक है गयलो माइनस के यू अब आप याद कीजिए जो फर्स्ट लेक्चर था जिसमें हमने वी और ए के मान गयाद किये थे पॉलर कोडिनेट्स में और उसके पर साथ जब हम डिफरेंशिल एक्वेशन को सॉल्व कर रहे थे ठीक है ना जब आपकी ये डिफरेंशिल लिफरेंशिल आई थी तो यहां पर हमने एक आर डोट का मान निकाला था और उस आर डोट के साथ साथ हमने वी का मान निकाला था और वी स्कॉर का मान निकाला था और मैंने वहां पर कहा भी था कि उस चीज़ को आपको याद रखना है तो वहाँ पर जो V square का मान आया था, वो क्या आया था, आपका मैं लिख देता हूँ, वो मान आया था, J square upon U square, sorry, J square upon M square, Du upon D theta का whole square plus U square, ये मान आया था, तो जब आप इसको, और 7 minus KU तो चली रहा है, तो जब आप इसको solve करोगे, तो ये M से M चला जाएगा, J square upon 2M, Du upon D theta का whole square, plus U square minus KU, ये तो आपके क्या आगई, total energy आगई, अब आपको कुछ नहीं करना है, अब ये U आपको पता small U, small U पता है, यहाँ पर सारा क्या small U है, तो इ यहाँ पर U रखोगे, यहाँ पर U square सब मान रखोगे, और कुछ mathematical calculation होगी, उस calculation को मैं यहाँ करने में interested नहीं हूँ, क्योंकि यह हमारी competitive class है, तो derivation को मैं बहुत ज़्यादा, detail में नहीं करना है, कुछ basic चीज थी जो मैंने बता दी, आप आराम से इसको कर, पर solve कीजिएगा ठीक है न, जब इस lecture सोने इसको आके solve कीजिएगा, करना क्या है, मैं यहाँ लिख देता हूँ, using equation 3 in equation 4, यानि समीकन 3 का समीकन 4 में आप उफ्योग करोगे, और पूरी calculation करोगे, तो आपको मिलेगा क्या, यहाँ पर देखो A क्या है, unknown है, तो आपको equation 3 and 4 से आपको क्या मिल जाएगा, A का मान मिलेगा, और वो क्या मिलेगा, उसको आप note कर लिए, वो मिलेगा, आपको mk upon j square under root 1 plus 2e j square upon mk square, यह मान आपको पता करना है, ठीक है, तो जब आप इस equation 4 को solve करोगे, तो आपको A का मान मिल जाएगा, तो यह आपके लिए हमबर क्या आप हराम से कर सकते हो तो बस, तो आगे बढ़ते हम, अब आपको पास A मिल गया, तो जैसे आप A रखोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, U मिल जाएगा, और हमारा main target क्या है, आपको पता है, F दे रखा है तो आपको ultimately निकालना क्या है, U या R निकालना है, तो U मिल गया, बस इसको solve कर लेते हैं ठीक है, तो U क्या मिल जाएगा आपको, U हो गया आपका, U is equal to A का माहन है, Mk upon J square, 1 plus 2E, 2E J square upon Mk square, cos theta minus theta 0, plus Mk upon J square, तो देखो, यहां से, Mk upon J square तो आगया, common, यह 1 plus under root 1 plus 2E, J square upon Mk square, cos theta minus theta 0, इसको में इदर ले आता हूँ, तो यह हो जाएगा, J square upon Mk, और U को 1 upon R निक सकता हूँ, तो यह लो 1 upon R, is equal to 1 plus under root 1 plus 2E, J square upon Mk square, cos theta minus theta 0, अब मैं क्या कर रहा हूँ, इसको इस प्रकार से लिख रहा हूँ, L upon R is equal to 1 plus E, cos theta minus theta 0, ठीक है, जहां पर, जहां पर आपका, where L is equal to क्या हो जाएगा, J square upon Mk, and E is equal to हो जाएगा, under root of 1 plus 2E, J square upon Mk square, यह आपको पूरा याद रखना है, कोई L constant है कोई, जिसका मान J square upon Mk हो गिया, और E भी क्या है, कोई constant जिसका मान क्या है, 1 plus 2E J square upon Mk square, और इस E को हम क्या कहते हैं, यह भी मैं सब बताऊंगा, eccentric city, यह इसको आप क्या सकते हो, utkendrata, क्या क्या सकते हो, utkendrata, और यह क्या आपका, R का मान आगे है, L upon R, यानि R का मान निकलता है, जब आप इसको solve करोगे, तो आपको क्या मिलेगा, यह तरसे difference equation को जब आपने solve किया, तो आपको R का मान मिल गिया, और यह किया एक प्रकार की, कोई भी से, क्या कह सकते हैं, conic section होता है, सांकव परिचेद होता है, उसकी equation है, this is the general equation of a conic section, whose eccentricity is E, अब इस इसको आप समझे, first year में आपके two dimensional, जो 2D geometry है, उसमें एक chapter है, आपका tracing of curve, ठीक है ना, conic section, तो वहाँ पर आपको इस प्रकार के equations मिलेगी, यानि अब eccentricity के मान के आधार पर, आप क्या बता सकते हो, कि जो यह सांकव परिचेद बन रहा है, क्योंकि R का जो कुछ मान होगा, उसका अनुसार कुछ ना, कुछ आपको ट्रेस करोगे, तो जब ट्रेस करोगे, तो उस हंको बन रहा है, वह किस प्रकार का होगा, वह वरत होगा, वह परवले होगा, वह दिरवरत होगा, या वह हैपरबोला, या अति परवले होगा, वो किस प्रकार का होगा, उसका पता आपको कहां से चलता है, इस eccentricity से चलता है, तो अब इस पूरे derivation में आपको पता क्या रखना है, साइड में आप क्या note करोगे, सबसे पहले जब आप inverse square law की बात कर ले हो, तो यह equation आपको पता होने चाहिए, फिर inverse square law का मतलब क्या है, कि ज solve करोगे, और पूरी mathematical calculation करोगे, ultimate target क्या है, आपको निकालना U या R, तो यह जब हमने पूरा solve किया, तो आपके क्या निकल गया, L upon R is equal to 1 plus E cos theta minus theta 0, इसको theta minus theta 0 को या theta को E की बातों से कोई फरक नहीं पड़ेगा, यह equation आपको anytime याद रखनी है, यह क्या है, this is the general equation of a conic, whose eccentricity is E and this particle is moving under the central force field, अर्थार्च, sorry, central force के inverse square low field, इसको सुन लीजी आप यह क्या है, किसी यदी कोई कन, व्यूतकरम गवर्ग नियम के अंतरगत गती कर रहा है, तो उस कन के द्वारा, निर्मित सांको परिछेत को निम्न समिगन द्वारा दर्साया जा सकता है, L upon R is equal to 1 plus E cos theta minus theta 0, जहां L क्या है, यह सब आपको याद रखने पड़ेंगे, क्योंकि बार-बार L काई काम आएगा, तो L कमान आपको सीधा पता होना चाहिए क्या होता है, J square upon Mk, और E कमान तो बहुत important है, 1 plus 2 E J square upon Mk square, तो E आपके क्या है, eccentricity, तो इस चीच को आप साइड़ बे नोट कर ली तो देखिए, eccentricity आपको क्या दसार है, उसको मैंने नोट किया है, और उसको आप समझिये, और फिर इसको नोट कीजिए, very important है, तो हम लोगों ने क्या देख लिया, कि यह जो equation थी, L upon R is equal to 1 plus E cos theta minus theta 0 वो क्या थी, general equation of a conic section थी, ठीक है, वहाँ पर L क्या था, J square upon Mk, और E क्य किया है, इसीच को मैंने नोट किया है, और यह आपको पता होना चाहिए, basically हम eccentricity को मैस में पढ़ता है, लेकिन वहाँ पर हम क्या करता है, क्यवल, questions all करने की practice में रहे जाता है, इसकी जो theme eccentricity क्या दर्शार है, उसको हम समझने का प्रयास कम करते हैं, लेकिन यहाँ पर मैंने जीरो से ज्यादा है, जीरो से कम है, एक से ज्यादा, एक से कम है, किस प्रकार का है, वह क्या निधरिद करता है, कि जो आपका इस conic section की equations जो orbit बनेगा, वो किस प्रकार का होगा, तो decides the nature of an orbit, और E है क्या, E is a non-negative real number, non-negative का मतलब क्या हो गया, कि इसका मान 0 से कम नहीं हो स सकता, समद की जी चुका, non-negative मतलब क्या हो गया, 0 से कम नहीं हो सकता, real number है, तो ऐसा कोई complex type का number नहीं हो सकता, आयोटाजिस में आ जाए, ठीक है, that uniquely characterizes the shape of a conic, अब देखिया, जो हमने उपर बात की थी, कि जो E का मान होता है, वह क्या करता है, कोई भी जो conic है, उसकी shape, यानि उसकी shape and size word होता है, तो shape का मतलब होता है, आकरती, किस परकार की आकरती होगी, ठीक है न, उसको कौन इड़ारेत करता है, E करता है, और E basically है क्या, मैंने नीचे एक line और लिखिये, E is a measure of how much a conic section deviates from being circular, अब आप इसको समझे, यानि कोई भी जो conic section है, अगर मानलों व विचलित हो रहा है, यानि वो circle से इस परकार का हो रहा है, या circle से ऐसे हो रहा है, या ऐसे हो रहा है, किस परकार से हो रहा है, कितना विचलित हो रहा है, वो कौन इड़ारेत करता है, E करता है, तो circle के लिए तो E क्या हो जाएगा आपका, circle के लिए E हो जाएगा आपका 0, इस चीज़ को आप धियान रखिए, ठीक है, सरकल के लिए तो क्या हो जाएगा, E 0 होगा, अब E का 0 के अलाव कोई भी मानो, क्योंकि हमने पहले लिख दिया, E क्या है, Non-Negative Real Number है, या जिरो से कम नहीं हो सकता, वो 0 से बड़ा होगा, या 1 होगा, या 1 से कम होगा, एक से ज़्यादा होगा, कुछ भी हो सकता है, लेकिन वो 0 से कम नहीं हो सकता, तो E क्या निर्दारित कर रहा है, कि E is equal to 0 का, तो simple सा मतलब क्या हो गया, कि जो आपका conic section है, वो कैसा है, circular type का है, या circle है, अब E कमान, जैसे ही 0 से विचलित होगा, तो आपका conic section भी क्या हो जाएगा, deviate हो जाएगा, वो circular नहीं रहेगा, वो कुछ अलग प्रकार का होगा, तो इस line का यह मतलब है, यह very important चीज़ है, ठीक है न, तो यहां से आपको पता चलता है, कि E दर्सा क्या रहा है, E, conic section की shape को दर्सा रहा है, और E क्या दर्सा रहा है, कि E के महान में जो भी विचलिन होता है, या E का जो भी महान होता है, वो यह दर्सा रहा है कि कोई भी conic section, अपने circular beaver से कितना विचलित हुआ है तो अब मैं क्या करूँगा यहां एक लिस्टिंग करूँगा टेबल ठीक है और वेरी इंपोर्टेंट है उब्जेक्टि एक जाम इसे question पूछे जाते हैं उस table को आपको याद रखना है और आपको समझ में आ जाएगी याद करने की पड़ जाएगा तो यह इदर जाएगा इसका मान क्या आएगा इस इकल टू माइनस एम के स्कॉर अपॉन टू जे स्कॉर आप देख लीजी ठीक है अब मान लो ए क्या हो जाए ए के दो मान हो सकते हैं अब ए मान लो क्या हो लेस देन वन हो ठीक है ए मान लो क्या हो लेस देन वन हो लेस देन वन हो लेस देन वन हो तो मुझे बताईए जो capital energy E होगी वो किस प्रकार की होगी E का मान लेस देन वन हो तो capital energy किस प्रकार की होगी E का मान लेस देन वन है तो capital किमजे बताएं आपकी मुझे बताएं किया होगी जीरो से बड़ी होगी है छोटी होगी आप सोचके देखिए डील जो गी वो क्या होगी जीरो से छोटी होगी और इस सिस्तादि में जो कॉनिक क्या होगा इस में से आप कुछ गटा होगे यानि कुछ माइनस करोगे माइनस करोगे तब ही क्या होगा यह मान एक से छोटा होगा तब ही का मान आप क्या मिलेगा लेस्देन वन मिलेगा तो अब क्या होगा वह मैं नहीं पता वह जब इलिप्स पढ़ेंगे तब देख लेकिन यहां से निश्कर्स क्या निकल रहा है कि इलिप्स के लिए आपके EG less than 0 होगी, ठीक है, negative होगी, negative होगी तब भी तो यह मानगी, मुझे इस EG less than 1 के लिए क्या चाहिए, मुझे चाहिए इस EG में से कुछ नो कुछ गठना चाहिए, तब ही तो उस conduit EG से कम आएगा, और गटने के लिए क्या है? 2 तो positive है, J positive, M positive, K positive तब यह minus जो sign है, वो plus sign है, वो minus में कैसे convert होगा? वो तब ही convert होगा, जब आपका E क्या हो? Negative हो, और E negative होने का मतलब क्या हो गया? Less than 0, तो E less than 0, उस इस्तति में आपके conic section कैसा हो जाएगा? इलिप्स, अब अगली एक इस्तति आती है, कि E is equal to 1, E is equal to 1 कब होगा? E is equal to 1 तब होगा, जब E का मान क्या हो? 0, यानि energy 0 हो जाए, इस इस्तति में जो conic section होता है, वो होता है आपका parabola, परवल है, और जब E is greater than 1 हो, तो निश्चित है, energy भी क्या होगी? positive होगी, इस इस्तति में जो conic section होता है, वो कैसा होता है आपका hyperbola, तो ये साणनी आपको याद रखनी है, इस तरह से आपको पूछा चाहता है, अब यहां से एक जो और निकल रही है, आप देखिए जो circle और ellipse है, ये दोनों इक प्रकार की क्या है? close orbit है, ठीक है, मैं इसको यहाँ एक और लिख लिता हूँ, ये भी आपको समझना चाहिए, जो आपका circle और ellipse है, circle और ellipse, ये कैसे orbit है? closed, close orbit है, ठीक है? यानि बंद एक प्रकार के सांकों पर इचे थे, क्योंकि देखो, ये भी बंद है, और ये भी बंद है, और आपको पता, कोई भी बंद पत में गति कर रहा है, तो उर्जा में सा क्या होती है, रिणात में को होती है, ठीक है न? तो देख लिए आपको अपना, अपना क्या मिल रहा है? Ease less than zero मिल रही है, और ये दोनों क्या है? पराबॉल और आइपर बोला वो कैसे है? ओपन ओर्बिट है, तो इसकी एनर्जी में सा क्या होगी? उसकी उर्जा में सा zero से ज़्यादा होगी, वो बंद नहीं पाएंगे, अट्रेक्टिव नहीं होगी, अट्रेक्टिव नहीं होगी, याद रहनी चाहिए, हम लोग इसको समझ के ही कर रहे है, यह सा रिसकी ऐख्यारा, यह चाहिए, इसको समझ समझ के बना इंगे, फिर यह कह सो close orbit ऐग्ध कर आभ को बिटा है? यह close orbit होता है, तो उसके लिए condition क्या होगी, उसके लिए condition होगी इस प्रकार से, प्रपार बोला और आपर बोला भी इस तरह से बनाते हूँ, जो भी जिस प्रकार का भी शेप हो, ठीक है, तो ये सांड़नी आपका पता होने चाहिए, और ये पता होने चाहिए, और ultimately दर्सा क्या रहा है, जो आपकी, कन की जो उर्जा है, एक प्रकार से नेगेटिव है तो आप एक लाइन यह निन भी नोट कर सकते हो दस दा साइन अफ टोटल एनरजी इंडिकेट्स दा शेफ आफ एन ऑर्बिट यह इंपोर्टन चीज थी तो यह जो हम टॉपिक लेके चल रहे थे इंवर्स स्क्वेर लो यह सारी जे किसके लिए इनवर्स स्क् इन्वर्स स्क्वार लो से तो यह पूरा एक इंपॉर्टन टॉपिक था अभी आप सिर्फ इस थियोरी को समझे जैसा ही एक या दो लेक्चर और होंगे थियोरी कंप्लिट हो जाएगी तो हर लेक्चर से जुड़े वे नुमेरिकल का मैं पूरा आपको एक प्रेक्टिस सेट भी अवेलेबल करऊंगा और हम उस नुमेरिकल को यहाप पर वोड पर भी करेंगे तब यह पूरा टॉपिक आपके तयार हो जाएगा और मोस्ट पूबिली एक दो एक क्विश्चन तो 100% इसमें से आपके IIT जैम या कोई भी आपका MS एंट्रेस एक्जाम उसमें आता ही आ पॉइंट में और अपनी बास हमें इनको नोट करते रही है ठीक है न क्योंकि यह जो लेक्टर स्रीज है वो उस तरह से नहीं एकेडिमिक आपका BAC एक्जाम के जासे एक एक चीज़ को हम बिल्कुल नोट करें हालाएंगे मैं चीज़ों को बता रहा हूं लेकिन फिर इमोशन उसको नेक्स लेक्चर में देखेंगे थैंक यू